Hello friends, welcome to my channel my kitchen platters. आज हम roasted bell pepper tomato soup बनाएँगे। सर्दियों में बहुत ही अच्छा लगता है ये और गार्लिक ब्रेड के साथ सर्व करेंगे। ये मैंने एक लाल शिमला मिर्च, चार टमाटर, एक प्याज, चार से पाँच कली लहसुन की ली है। इनको मैं हल्का सा ग्रीस कर लूँगी, तेल लगा लूँगी और इनको हम गैस पर भून लेंगे अच्छे से। आप माइक्रोवेव में भी इसे कन्वेक्शन मोड पर रोस्ट कर सकते हैं 180 डिग्री पर 10 मिनट के लिए या जब तक ये भुन ना जाएँ। ये देखिए मैंने गैस को बिल्कुल कम आंच पे रखा है, कम आंच पर ही सेकना है इसको, चारों तरफ से अच्छे से सेक लेंगे हम। हमारी सीख गई है, अब हम इसको छील लेंगे, इसका छिलका उतार देंगे, जला हुआ पार्ट सारा। सब चीज़ों को छील लिया है। ये मैंने हरे धनिए की डंडी ली है, सेलरी भी ले सकते हो, ये बेजिल है। इन सबको मैं मिक्सी में पीस लूँगी। पीस लिया है मैंने, अब इसको हम छान लेंगे। अब पैन में एक चम्मच तेल गरम करेंगे। मैं ऑलिव ऑयल ले रही हूँ, आप बटर भी ले सकते हैं या सनफ्लावर तेल। अब इसमें हम अपना ये जो छना हुआ हमारा soup है वो डाल देंगे। थोड़ा सा मैंने पानी डाला है, जितना पतला आप soup पी सकते हैं आपकी इच्छा पे है ये पानी डालना। स्वाद के अनुसार नमक आधा चम्मच से भी कम डाला है मैंने। वन फोर टी स्पून काली मिर्च पाउडर। अब इसको मैं एक बॉयल दे लूँगी। देखिए बॉयल आ गया है। अब इसमें स्वा मैंने थोड़ा सा इसमें शुगर डाली है ताकि बैलेंस हो जाए हमारा। यदि टमाटर खट्टे होंगे तो बैलेंस हो जाएगा। तो हमारा soup तैयार है। ये बहुत ही टेस्टी soup बनता है, स्मोकी फ्लेवर आ जाता है इसमें। तो तैयार है हमारा roasted bell pepper and tomato soup. आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें।